नमस्ते दोस्तों टेक्मेक चैनल में आपका स्वागत है कल मेकनिकल मेंटरनस का पेपर है बोड का इसलिए मैं ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन आपको स्वाल करके दिखा रहा हूँ आपको फूर्टे आउट आप फूर्टे मिलने के लिए मैं कोशिज कर रहा हूँ आप यहाँ वीडियो एंड तक देखिए तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन आराम से बोड के एक्जाम में आप लिख सकेंगे तो पहला क्वेश्चन है वाट टाइप सॉप अप्रेशन परफ्वॉर्म्स ऑन ग्रैंडिंग मशीन ग्रैंडिंग मशीन के उपर किस टाइप के आपको फूर्टे किए जाते हाँ इस दो मार का क्वेश्चन है प्रिविएस एक्जाम में पूझे गया था यह साल में आप पूश सकता है तो इसके ल स्क्वेरिंग फिप्ट एन शिक्स एच ग्रांडिंग वर्टिकल सर्पेश इस और अपरेशन परफॉर्म्स ऑन ग्रांडिंग मशिन सो राइट डाउन इस अंसर नेक्स्ट क्वेशन प्रिवेश एक्जाम में पुछे काया था यह तो मार्च 95 का है लेकिन आपको मालूम होने के लिए मैं आपको एक्स्प्लेंग करता है वाड़ था टाइपस ऑप ड्रिल और राइट नोडस ऑं एनी वन आप देम यह कोई भी के इसके उपर एक का एक्स्प्लेंग करने का है फॉलिंग और ताइपस ऑप ड्रिल फ्लाइट स्प्रेड ड्रिल प्लाइट ड्रिल के दे या इसको स्प्रेड ड्रिल के दे दूसरा स्ट्रेट फ्लूट ड्रिल रहता है थर्ड रहता है टू लीप ट्विस्ट ड्रिल रहता है इसमें दो टाइप रहते है टेपर सांग ड्रिल रहते है एक पैरलल सांग ड्रिल रहते है तो फॉर्थ टेपर सांग कोर ड्रिल थ्री और फॉर फॉर्ट रहते है इस ड्रिल में और फिप्त रहता है ऑल ट्यूब ड्रिल एन सिक्स रहता है सेंटर ड्रिल इस टाइप के दो टो को मार्क का कोश्च्षन पुछ गया था इसमें से आप कोई भी एक एक का explain करने का थो यहां पे flat spread drill का explain किया है the flat drill consist of head of flat blade type and ऑलेख कई एंटेज रड द पर उ pavedहा एे पर लेख उजर वीच च्छे टीजने वीज शूने लेवाग वीटिश डेर लेखन ऐस अधा इव्या हम बिहे नहीं बिर आ भल करन ना भीङ्स ध happy लőव– def登録 right स्टेट होल डीप होल ड्रिलिंग इस नॉट पॉसिवाल बाई इस ड्रिल इस टाइब का फ्लैट ड्रिल के लिए यह ज्यादा करके लकड के उपर यूज किया जाता है तो यह फ्लैट ड्रिल का प्रोसीजर आपको लिखने जाए लास्ट एर में आपको भी आई इस टाइब के क्यों पुछा था स्टेट डिफरेंट ड्रिल विट डियर यूज इसका यूज अलग-अलग बताने का है तो यह तीन मार्क का क्यों पुछा गया था फ्लैट स्प्रेड ड्रिल स्टेट फ्लूट ड्रिल टू लिप्स यह सबी ड्रिल का आपको यू यू बताने का है फ्लैट ड्रिल कहां पे यूसके जाए दाई डिस्ट डिल इस्ट इस्ट फ्लैट पॉर इंग जाग दिफी डिल इस्ट पर डिलिंग अथीन सीट मेटल पत्रें के उपर इसके इस तमाल के जाए तू लिप टिज ड्यिली इस most commonly types of drill, यह ज़्यादा करके यूज किया जाता है, taper shank drill, this drill is used for enlarging the holes that have been previous drill, oil tube hole drill, this is used for drilling a deep hole, center drill, this drill is used when center hole are drilled on the end of the shaft, इसके लिए इसका यूज किया जाता है, इस तरह से आप 2-2 मार्के, 3-3 मार्के question, short question रहेते हैं, बोर्ड में पूछे जाते हैं, आपने अभी तक मेरा चानल नहीं सब्सक्राइब किया था, आर कॉमरली यूज, डिस्क्राइब ब्रिप, दो मार्का question पूछा गया था, एक्जम में, following are the standard taper, आर कॉमरली यूज, फर्स्ट इस मोज टेपर, ब्राउन अन शार्प टेपर, स्टेंडर टेपर, इंडियान स्टेंडर टेपर, जर्नो टेपर, इसका description आपको लिखने का है, मोज टेपर, यूज, पॉर ड्रिल, रिमर, एंड लेट सेंटर सैंग, इसके उपर इसका इस्तमाल किया जाता है, मोज टेपर का, ब्राउन अन शार्प टेपर, यूज, पॉर टेपर सैंग, अन दे टूल, एंड मिल, कटर, अर्बर, रिमर, कॉलेट, एटसी, जनरली यूज, अन ब्राउन अन शार्प मशिन, या मिलिंग मशिन के उपर, ये इसका इस्तमाल किया जाता है, स्टैंड टेपर पिन, वन पॉर इंच पर फूट, यूज, पॉर पॉलिशिंग, एंड मिल, के ऊपर, वर्क करने के टाइम, कौन से कौन से holding devices use करते है drilling करने के time जो drill material पकड़ते है अपन लोकन का, कास्ट आइन का वो hold करने के लिए कौन से device use किया जाते है तो पहला सबसे पहले T-bolt या clamp उसके बाद drill press wise use किया जाते है drill jig use किया जाते है V-block का इस्तमाल किया जाते है step block का इस्तमाल किया जाते है और angle plate का इस्तमाल किया जाते है तो यह हो गया work holding devices on drilling machine इसका list बनने का है दो मार का question आते है दो मार का question list the different types of milling cutter milling cutter का अलग-अलग type के cutter के नाम लिखने का है तो इसमें भी आपको दो मार का question पूछा जाते है plain milling cutter, end mill cutter, slide slitting cutter, firm milling cutter, t-slot cutter, side end milling cutter, cell end mill cutter, angle cutter, gear cutter, ply cutter, इस टाइप के अलग-अलग cutter आप लिखेंगे तो आपको दो मार क्स मिल जाएंगे इसके बाद दो मार का question पूछा जाता है previous section में पूछा है what are the different types of drill machine different types of drill machine के खाली नाम लिखने का है portable drilling machine sensitive drilling machine इसमें दो टाइप रहते है bench mounting machine or floor mounting machine and then upright milling machine round column machine and box time इसमें दो टाइप रहते है column round column machine and box column machine और इसके बाद fourth रहते है radial drilling machine में plain machine इसके बाद universal machine semi-universal machine इस टाइप के radial drilling में रहते है अलग अलग इसके बाद पास नमबर का ग्यांग drilling machine रहता है six number का multi spindle drilling machine में रहता है seven ato automatic drilling machine रहता है इसके बाद art number का deep hole drilling machine इसमें आपको deep hole करने का है तो इसके लिए drill अलग अलग टाइप के spindle आते है लंबे उसमें आप drill कर सकते है vertical भी कर सकते है horizontal भी कर सकते है इसे इसे drip hole drilling machine कहते है इस टाइप के नाम आपको लिखने का है इसके बाद आए इसके बाद आए what are the different types of super finishing tool super finishing tool कोंशे कोंशे रहे थे falling are the different types of super finishing tool honing, lapping, super finishing, buffing, polishing and brushing burnishing तो यह टाइप के six type के lapping operation रहते है तो आप आराम से लिख सकते है अगला question है list out the operation performs on milling machine milling machine के उपर किस type के operation किया जाता है इसका दो मार का question पूचा गया था इसमें आपको 15 type के milling machine operation रहते है आप 10 भी लिख सकते है 12 भी लिख सकते है कोई जरूत नहीं 16 का 16 लिखनेगा plane और slab milling, angular milling, saddle milling, slot and groove milling, slitting और soft milling, end milling, gear milling, thread milling, face milling, form milling, gang milling, keyway milling, side milling, profile milling, gear gear, gear milling, gang milling, helical milling, इस type के जो आपको important लगता है वो आप लिख सकते है milling operation इस type के रहते है इसके बाद दो मार का question है list the main parts of slotting machine slotting machine के main parts का लिखने का है first is base of bed, column, saddle, cross slide, rotary table, ram and tool head assembly, ram draw mechanism, feed mechanism इस type के question आप पूरा book में आप पड़ेंगे तो दो मार के question इसमें सिर्फ point wise लिखना पड़ता है list बनाने पड़ते है diagram छोड़ा सा निकलना पड़ता है तो यह दो मार के question आपको समझ में आया होगा कल के exam के लिए आपको थोड़ा idea आने के लिए मैं यह video बनाया था अगर यह video आपको अच्छा लगा आपने end तक देखा होएगा तो आपको यह video कैसा लगा वो comment box में जरूर लिखे आपको यह video और like कीजे और अपने दोस्त को share कीजे अगर अच्छा लगा तो like जरूर कीजे अब thank you